नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel current affairs by Ravi पर। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भारत को अपनी पंद्रहवीं राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के रूप में मिल चुकी हैं, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको द्रौपदी मुर्मू और राष्ट्रपति के बारे में पढ़ाने वाला हूं। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो। फ्रेंड्स, वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो सभी मैं इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ और मैंने सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहने वाली है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? सही आंसर है ऑप्शन बी द्रौपदी मुर्मू। तो द्रौपदी मुर्मू भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति बनी है। अगला क्वेश्चन, द्रौपदी मुर्मू किस जनजाति से संबंध रखती हैं? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर है ऑप्शन बी संथाल जनजाति से। तो द्रौपदी मुर्मू का संबंध संथाल जनजाति से है, यह भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, draupadi murmu भारत की कौन से नंबर की राष्ट्रपति बनी है? सही आंसर है ऑप्शन सी पंद्रहवें नंबर की। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, द्रौपदी मुर्मू का जन्म कब हुआ था? सही आंसर है ऑप्शन बी 20 जून 1958 में। तो 20 जून 1958 को द्रौपदी मुर्मू का जन्म हुआ था, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, द्रौपदी मुर्मू का जन्म कहाँ हुआ था? सही आंसर है ऑप्शन बी मयूरभंज ओडिशा में। तो मयूरभंज ओडिशा में द्रौपदी मुर्मू का जन्म हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्रौपदी मुर्मू का संबंध किस पार्टी से है? सही आंसर है option A Bharatiya Janata party. तो द्रौपदी मुर्मू का संबंध भारतीय जनता पार्टी से है, यह भी आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, 2015 में द्रौपदी मुर्मू किस राज्य की पहली महिला राज्यपाल बनी थी? यह भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर है ऑप्शन डी झारखंड राज्य की। अगला क्वेश्चन है, द्रौपदी मुर्मू को किस विधानसभा द्वारा 2007 में सर्वश्रेष्ठ विधायक के लिए नीलकंठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी ओडिशा विधानसभा द्वारा। फ्रेंड्स, अब मैं आपको राष्ट्रपति चुनाव में उम्मीदवारों को कुल कितने वोट मिले हैं उसके बारे में बता देता हूं। राष्ट्रपति चुनाव के वोटों की गिनती कुल चार राउंड में हुई है, यह आपको याद रखना है। चुनाव में कुल चार हज़ार सात सौ चौवन वोट पड़े थे। गिनती के वक्त चार हज़ार सात सौ एक वोट वैध और तिरपन वोट अमान्य पाए गए हैं। राष्ट्रपति चुने जाने के लिए कुल वोटों की वैल्यू पाँच लाख अट्ठाईस हज़ार चार सौ इक्यानवे न्यूनतम होनी चाहिए, ये भी वैल्यू आपको याद रखनी है। पर द्रौपदी मुर्मू को कुल दो हज़ार आठ सौ चौबीस वोट मिले हैं, जिसकी वैल्यू छः लाख छिहत्तर हज़ार आठ सौ तीन बनी है।
और इनके विपक्ष में थे यशवंत सिन्हा, इनको 1877 वोट मिले हैं, जिसकी वैल्यू तीन लाख अस्सी हज़ार एक सौ सतहत्तर रही है। अगला क्वेश्चन है, प्रतिभा पाटिल के बाद भारत की दूसरी महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? सही आंसर है ऑप्शन सी draupadi मुर्मू। तो ये आपको याद रखना है। फ्रेंड्स, अब मैं आपको भारत के राष्ट्रपति से जुड़े महत्वपूर्ण अनुच्छेद यानी आर्टिकल्स बता देता हूं। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई सारे एग्जाम्स में डायरेक्टली पूछे गए हैं। पहला है, संविधान के किस अनुच्छेद में भारत के राष्ट्रपति के बारे में बताया गया है? अनुच्छेद बावन में, ये आपको याद रखना है। संघ की कार्यकारी शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है, ये हमें बताता है अनुच्छेद तिरपन। राष्ट्रपति के चुनाव में मतदान कौन करेगा? अनुच्छेद चौवन हमें बताता है। राष्ट्रपति के चुनाव की विधि अनुच्छेद पचपन में है। राष्ट्रपति के पद का कार्यकाल ये अनुच्छेद छप्पन में है। पुनर्निर्वाचन के लिए पात्रता ये हमें अनुच्छेद सत्तावन बताता है। राष्ट्रपति के चुनाव हेतु योग्यता अनुच्छेद अट्ठावन बताता है हमें। तो ये अनुच्छेद आपको सारे याद रखने हैं। फ्रेंड्स, हमारी अर्धवार्षिकी करंट अफेयर्स की बुक लॉन्च हो चुकी है, जिसमें हमने जनवरी से जून तक के सभी करंट अफेयर्स को टॉपिक वाइज वन लाइनर form में और एमसीक्यूज फॉर्म में आपके लिए प्रोवाइड करवाया है। और लास्ट में आपके लिए पंद्रह टेस्ट के सेट्स भी रखे हैं, जिससे कि आपकी करंट अफेयर्स की तैयारी काफ़ी अच्छे तरीके से हो जाएगी। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये बुक आपको हर एक एग्जाम में काफ़ी मदद करने वाली है। और इस बुक को आप अमेजॉन और फ्लिपकार्ट से भी बाय कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। और फ्रेंड्स, जब भी आप इस बुक को बाय करें तो हमारे चैनल्स के ट्रेडमार्क्स को देखकर ही बाय करें। अब मैं आपको भारत के चर्चित राष्ट्रपतियों के बारे में बता देता हूं। पहले हैं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, ये ग्यारहवें नंबर के राष्ट्रपति थे भारत के, और ये कब से कब तक राष्ट्रपति रहे हैं? दो हज़ार दो से दो हज़ार सात तक। इन्हें मिसाइल मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये आपको याद रखना है। दूसरी हैं प्रतिभा सिंह पाटिल, तो ये बारहवें नंबर की राष्ट्रपति रह चुकी हैं भारत की, और ये देश की पहली महिला राष्ट्रपति भी थी, और इनका कार्यकाल दो हज़ार सात से दो हज़ार बारह तक का था। और प्रतिभा सिंह पाटिल राजस्थान की गवर्नर भी रह चुकी हैं दो हज़ार चार से दो हज़ार सात तक। ये दोनों फैक्ट आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट है, भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो ये थे राजेंद्र प्रसाद, ये आपको याद रखना है। भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर जाकिर हुसैन, और ये तीसरे नंबर के राष्ट्रपति थे। भारत के पहले दलित राष्ट्रपति कौन थे? के आर नारायणन, और ये दसवें नंबर के भारत के राष्ट्रपति थे। भारत के पहले सिख राष्ट्रपति कौन थे? ज्ञानी जैल सिंह, जो कि सातवें नंबर के थे।
भारत के लिए कौन निर्विरोध राष्ट्रपति चुने गए थे? नीलम संजीव रेड्डी, और ये छठवें नंबर के थे। अपने कार्यकाल के दौरान किस राष्ट्रपति की मृत्यु हो गई थी? तो ये थे दो, डॉक्टर जाकिर हुसैन पहले और दूसरे थे फखरुद्दीन अली अहमद। डॉक्टर जाकिर हुसैन तीसरे नंबर के राष्ट्रपति थे और फखरुद्दीन अली अहमद पाँचवें नंबर के थे, ये आपको याद रखना है। अब मैं आपको भारत के राष्ट्रपति से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न करवा देता हूँ, ये काफ़ी सारे एग्जाम्स में डायरेक्टली पूछे गए हैं। तो पहला है, भारतीय संविधान में निर्वाचित राष्ट्रपति का प्रावधान किस देश से लिया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, ये आपको याद रखना है कि अमेरिका देश से लिया गया है प्रावधान। किस अनुच्छेद में कहा गया है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी? अनुच्छेद 75 में। राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? पांच वर्ष का। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के शपथ के बारे में बताया गया है? अनुच्छेद 60 में। राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? भारत के मुख्य न्यायाधीश, ये आपको याद रखना है। राष्ट्रपति पद की योग्यता क्या होती है? तो ये आपको याद रखना है, वह भारत का नागरिक होना चाहिए, 35 वर्ष की आयु पूरा कर चुका हो, लोकसभा सदस्य बनने योग्य हो, किसी लाभ के पद पर ना हो। तो ये बातें आपको याद रखनी है। किसी भी राज्य के ऊपर राष्ट्रपति शासन लगाने की शक्ति किसके पास होती है? राष्ट्रपति के पास। संसद के लोकसभा और राज्यसभा के अलावा तीसरा अंग कौन सा है? तो तीसरा अंग है संसद का राष्ट्रपति। भारतीय संविधान के अनुसार कोई व्यक्ति कितनी बार राष्ट्रपति बन सकता है? कितनी बार भी। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? 35 वर्ष। राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे दे सकता है? उपराष्ट्रपति को। संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राष्ट्रपति असामान्य स्थिति में अध्यादेश जारी कर सकता है? अनुच्छेद 123 के अनुसार। संसद द्वारा राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया कितने दिन पूर्व सूचना के बाद शुरू की जाती है? 14 दिन के पूर्व। राष्ट्रपति का रिक्त पद कितने दिनों के अंदर भरना होता है? 6 माह के अंदर। संविधान के उल्लंघन में राष्ट्रपति को उसके पद से कैसे हटाया जाता है? महाभियोग द्वारा। राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? अमेरिका के संविधान से। संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति पर महाभियोग के बारे में बताया गया है? अनुच्छेद 61 में। किसके वेतन पर आयकर नहीं लगता है? तो राष्ट्रपति की आय पर।
किसके हस्ताक्षर के बिना कोई कानून नहीं बन सकता है? राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बिना। लोकसभा के प्रथम सत्र को कौन संबोधित करता है? राष्ट्रपति। राष्ट्रपति के त्यागपत्र की सूचना उपराष्ट्रपति किसे देता है? लोकसभा अध्यक्ष को। राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत देश में युद्ध या बाहरी आक्रमण की स्थिति में आपातकाल लगा सकता है? अनुच्छेद तीन सौ बावन के अनुसार। किस अनुच्छेद द्वारा राष्ट्रपति द्वारा राज्यों पर राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है? अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अनुसार। राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आर्थिक संकट की स्थिति में आपातकाल लगा सकता है? अनुच्छेद 360 के अनुसार। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए अधिकतम आयु कितनी होनी चाहिए? कोई आयु सीमा नहीं है। क्षमादान अथवा मृत्युदंड पाए अपराधी की सजा पर फैसले लेने का अधिकार किसके पास होता है? राष्ट्रपति के पास। संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति क्षमादान की शक्ति के बारे में बताया गया है? अनुच्छेद बहत्तर में। किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा में विशेष ज्ञान या व्यवहारिक अनुभव रखने वाले बारह व्यक्तियों को राज्यसभा में मनोनीत कर सकता है? अनुच्छेद 80 के अनुसार। देश के सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? तो ये होते हैं राष्ट्रपति। मौलिक अधिकार को कौन निलंबित कर सकता है? राष्ट्रपति। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। देश के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो ये भी राष्ट्रपति करते हैं। वह राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करता है, परंतु राष्ट्र का नेतृत्व नहीं करता, यह कथन किसके लिए लागू होता है? राष्ट्रपति के लिए। लोकसभा को भंग करने की शक्ति किसके पास होती है? राष्ट्रपति के पास। भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? तो ये राष्ट्रपति होते हैं। भारत का संवैधानिक प्रधान कौन होता है? राष्ट्रपति। राष्ट्रपति के पास कितने तरह की वीटो शक्ति होती है? तीन तरह की। समान अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली द्वारा किसका चुनाव होता है? राष्ट्रपति का। एकल समकरणीय मत पद्धति द्वारा किसका चुनाव होता है? राष्ट्रपति का। राष्ट्र का अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रपति। केंद्र की संसद कार्यपालिका की शक्ति किसमें निहित होती है? राष्ट्रपति में। प्रधानमंत्री पद की नियुक्ति करने का अधिकार किसके पास होता है? राष्ट्रपति के पास। देश के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति किसके द्वारा होती है?
राष्ट्रपति द्वारा। भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति जी। उपराष्ट्रपति कितने समय के लिए राष्ट्रपति पद पर कार्य कर सकता है? अधिकतम छह महीने के लिए। वित्त आयोग को कौन नियुक्त करता है? तो राष्ट्रपति करते हैं। संसद की संयुक्त अधिवेशन को कौन संबोधित करता है? राष्ट्रपति। संसद के किस सदन में राष्ट्रपति के खिलाफ महाभियोग लाया जा सकता है? किसी भी सदन में। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। संविधान के अनुसार देश के कार्यपालिका अध्यक्ष कौन होते हैं? राष्ट्रपति। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। ये आपको याद रखना है। तो ये थे फ्रेंड्स हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। हमारी अर्धवार्षिकी करंट अफेयर्स की बुक लॉन्च हो चुकी है फ्रेंड्स, जिसमें हमने जनवरी से जून तक के सभी करंट अफेयर्स को टॉपिक वाइज वन लाइनर फॉर्म में और एमसीक्यूज फॉर्म में आपके लिए प्रोवाइड करवाया है। और लास्ट में आपके लिए पंद्रह टेस्ट के सेट्स भी रखे हैं, जिससे कि आपकी करंट अफेयर्स की तैयारी काफ़ी अच्छे तरीके से हो जाएगी। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये बुक आपको हर एक एग्जाम में काफ़ी मदद करने वाली है। और इस बुक को आप अमेज़न और फ्लिपकार्ट से भी बाय कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। और फ्रेंड्स, जब भी आप इस बुक को बाय करें तो हमारे चैनल के ट्रेडमार्क्स को देखकर ही बाय करें। तो ये था फ्रेंड्स हमारा आज का वीडियो, जिसमें मैंने आपको draupadi murmu और राष्ट्रपति के बारे में महत्वपूर्ण क्वेश्चंस काफ़ी डिटेल में पढ़ा दिए। आशा करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो का कंटेंट और क्वालिटी अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अपना फीडबैक हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। तो चलिए अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and wish you all the best.